हेलो, नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, आपके सामने प्रस्तुत है बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी और इसको देखने के लिए आप बरकरार रहिए। चलो चलते हैं पहले सवाल के ऊपर। किस जीव के पास आठ आंखें होती है? ऊंट के पास, कंगारू के पास, हंस के पास या स्टार फिश के पास? और इसका सही जवाब आपके सामने, स्टार फिश एक ऐसा जानवर जीव है जिसके पास आठें आंख होती है। ठीक है बच्चों, हो गए याद? चलो अगले सवाल की तरफ चलते हैं। सांप के मुंह में कितने दांत होते हैं? 800, 500, 200 या एक भी नहीं? और इसका सही जवाब है आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर, ये रहा इसका उत्तर 200। सांप के मुंह में 200 दांत होते हैं। ठीक है बच्चों, याद हो गया? शाबाश। इसी तरह ध्यान लगाकर देखते रहिए और ध्यान लगाकर सुनते रहिए तो याद हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। विश्व का दूसरा ताजमहल किस देश में है? बांग्लादेश में, भारत में, चीन में या अमेरिका में? जी हाँ, बिल्कुल, दूसरा ताजमहल भी है एक दुनिया में और वो है बांग्लादेश के अंदर। ठीक है बच्चों, हो गया याद? चलो कोई बात नहीं, अगले सवाल की तरफ ले चलते हैं हम आपको। <clears throat> ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है कि दूसरा ताजमहल भी है इस दुनिया के अंदर। चलो चलते हैं अगले सवाल के ऊपर। ऐसा कौन सा जानवर है जो घायल होने पर बच्चों की तरह रोता है? शेर, कुत्ता, बिल्ली या फिर भालू? इन चारों में से कोई एक जानवर है और वो कौन सा है? चलो हम आपको बता देते हैं, वो है भालू। भालू एक ऐसा जानवर है जो घायल होने पर बच्चों की तरह रोता है। ठीक है भाई, हो गया याद? चलो शाबाश, अच्छी बात है, याद हो गया तो। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। ऐसा कौन सा फूल है जो सुबह से लेकर शाम तक सूरज की तरफ देखता रहता है? आपके ऑप्शन है गुलाब, नागपुष्प, चमेली या सूरजमुखी। और इसका सही जवाब है सूरजमुखी एक ऐसा फूल है जो सुबह से लेकर शाम तक सूरज की तरफ देखता रहता है। ठीक है भाई, होगा याद? चलो अगले सवाल की तरफ। गुलाबी रंग का केला भारत के किस राज्य में पाया जाता है? केरल में, गुजरात में, महाराष्ट्र में या तमिलनाडु में? और इसका सही जवाब आपको मिलेगा ये रहा, केरल। केरल में गुलाबी रंग का केला पाया जाता है, वो भी भारत के अंदर। ठीक है बच्चों, चलो अगले सवाल की तरफ चलते हैं। ऐसा कौन सा जानवर है जो पूरे पांच साल तक खड़ा रह सकता है अपने पाँव पे? जिराफ, ऊंट, घोड़ा या हाथी?
और इसका सही जवाब है घोड़ा। एक ऐसा जानवर है जो पूरे पांच साल तक अपने टांगों पर खड़ा रह सकता है। ठीक है बच्चों, हो गया याद? चलो भाई अगले सवाल की तरफ चलते हैं। फांसी की सजा कितने बजे दी जाती है? सुबह एक बजे, शाम के पांच बजे, दोपहर के बारह बजे या सूर्योदय से पहले? और इसका जवाब है, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, सूर्योदय से पहले। ठीक है बच्चों, हो गया याद? चलो अगले सवाल की तरफ ले चलते हैं हम आपको। सूरज के सबसे करीब कौन सा ग्रह है? शनि ग्रह, शुक्र ग्रह, अरुण ग्रह या बुध ग्रह? और आपके जवाब ये रहा आपकी स्क्रीन पर, बुध ग्रह। बुध ग्रह सूरज के सबसे नजदीक ग्रह है। ठीक है भाई, चलो अगले सवाल की तरफ ले चलते हैं हम आपको। कौन सा पक्षी है जो रात में भी देख सकता है? कौवा, मोर, उल्लू या कोयल? जी हाँ, एक ऐसा भी पक्षी है जो रात में देख सकता है, और वो कौन है? उल्लू। उल्लू एक ऐसा पक्षी है बच्चों जो रात को भी देख सकता है। ठीक है भाई, हो गया याद? ठीक है जी, और आगे चलते हैं। कौन सी सब्जी खाने से खून साफ होता है? कटहल, करेला, सोयाबीन या ब्रोकली? और इसका सही जवाब है करेला। करेला की सब्जी खाने से बच्चों खून साफ होता है। ठीक है, हो गया याद? चलो अगले सवाल की तरफ ले चलते हैं। भारत का सबसे गर्म राज्य कौन सा है? राजस्थान, उड़ीसा, असम या बिहार? और इसका जवाब आपके सामने है राजस्थान। राजस्थान भारत का सबसे गर्म राज्य है। ठीक है बच्चों, चलो अगले सवाल की तरफ ले चलते हैं हम आपको। भारत न सूरज के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? भारत, जापान, चीन या ब्रिटेन? और इसका सही जवाब है मेरे बच्चों जापान। जापान एक ऐसा देश है जो सूरज या सूर्य के नाम से प्रसिद्ध है। ठीक है बच्चों, होगा याद? चलो अगले सवाल की तरफ ले चलते हैं हम आपको। चीनी की खोज किस देश में हुई थी? नेपाल में, भारत में, जापान में या पाकिस्तान में? और आपका सही जवाब है क्या? देखते रहिए, भारत ने चीनी की खोज हुई थी।
चलो अगले सवाल की तरफ ले चलते हैं हम आपको। मानव के बाद या इंसान के बाद सबसे समझदार जीव कौन सा है? डॉल्फिन, बंदर, कुत्ता या हिरण? जी हाँ, मानव के बाद दूसरा समझदार जीव भी है, वो है डॉल्फिन, जो मानव के बाद सबसे समझदार जीव माना जाता है। ठीक है बच्चों, याद हो गया? शाबाश। इसी तरह ध्यान लगाकर देखते रहिए और सुनते रहिए PM Pommy Mukesh चैनल पर। तारी मर्जी है, सब्सक्राइबर करो तो करो, नहीं मत करो, कोई जरूरी ना है, लेकिन मैं जानकारी देता रहूंगा। अगला सवाल, मरने के बाद मनुष्य का दिमाग कितने समय तक जीवित रहता है? दो मिनट, पंद्रह मिनट, दस मिनट या पच्चीस मिनट? और आपका जवाब है पंद्रह मिनट। मरने के बाद भी मनुष्य का।